दोस्तों, Diwali आने वाली है और Diwali हो और मिठाई की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ टू इन वन रेसिपी, यानी एक ही वीडियो में दो दो रेसिपी।
हेलो दोस्तों, welcome to Nisha styles.
तो चलिए दोस्तों, रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगा फुल क्रीम मिल्क। मैंने एक लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है, उसे हम एक कढ़ाई में निकाल लेंगे। अब हमें इस मिल्क में उबाल आने देना है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी चीनी और थोड़े से ड्राई नट्स, पिस्ता, बादाम, काजू और आधा चम्मच इलायची। चीनी दोस्तों मैंने इसमें डाल दी है, लेकिन मेरा कैमरा ऑन नहीं था, मैं उसे शूट करना भूल गई। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से उबलने देंगे और साइड में जो भी मलाई जमती जाएंगी उसे दूध में ही मिलाते जाएंगे, ताकि हमारी जो रबड़ी है वो बहुत ही लच्छेदार और मलाईदार बने। दूध को अब गाढ़ा होने देते हैं। दूध को हमें तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकाना होगा। ताकि आप गैस को मीडियम रखिएगा, मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें इसे पकाते रहना है। देखिए रबड़ी हमारी तैयार हो चुकी है। हमें इसको इतना ही गाढ़ा रखना है क्योंकि हम जब रबड़ी को ठंडा करते हैं तो उसके बाद भी वो और गाढ़ी हो जाती है। अब इसे फ्रीज़ में रख देते हैं। ठंडा होने के बाद ही इसे फ्रीज़ में रखिएगा, गरम-गरम मत रखिएगा। तो चलिए, जब तक हमारी रबड़ी ठंडी हो रही है हम अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। अब हम बनाएंगे अपनी गर्मा-गर्म मिठाइयों के राजा गुलाब जामुन की रेसिपी। दोस्तों ये दूध मेरे पास एक दो दिन पुराना था जो ख़राब हो जाता है, डेट एक्सपायर हो जाती है, तो मैंने सोचा इसका पनीर बना लेती हूँ। मैंने एक लीटर फुल क्रीम मिल्क डाल दिया है और अब ये उबल गया है अच्छे से। अब मैंने एक कटोरी में दो चम्मच सिरका और आधा कप पानी का घोल बना लिया है। अब हमें गैस को बंद कर देना है और उबले हुए दूध में इस तरीके से एक मिनट तक चमचे को हिलाते रहना है। हमें एकदम से तगड़ा शौक नहीं देना है सिरका डाल के दूध को, इसलिए हमें थोड़ा सा उसको ठंडा कर लेना है और उसके बाद धीरे-धीरे इस तरीके से सिरका डालते जाना है और चमचे से हिलाते जाना है। आप देखोगे धीरे-धीरे दूध फटने लग जाएगा। दोस्तों इस रेसिपी को मैंने राजा रानी की कटोरी इसलिए नाम दिया है क्योंकि आप सभी को पता है कि गुलाब जामुन को तो मिठाइयों को राजा कहा जाता है और साथ ही साथ रसमलाइयों को मिठाई की रानी बोला जाता है। तो इस रेसिपी में आपको दोनों टेस्ट देखने को मिलेंगे। ये लीजिए, बातें करते करते हमारा दूध भी फट गया है। अब हम एक मुलमुल के कपड़े में इस तरीके से इस फटे हुए दूध को छान लेंगे, अपना छेना अलग कर लेंगे और हमारा देखिए कितना बढ़िया सॉफ्ट सा छेना बन के रेडी हो गया है। अब हम इसे अच्छे से स्क्वीज़ कर लेते हैं। हमें इसको बिल्कुल भी टाइटली स्क्वीज़ नहीं करना है, यानी कि इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहना चाहिए लेकिन ज़्यादा भी नहीं रहना चाहिए।
अब हम इस पर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे ताकि जो सिरके का खट्टापन है वो निकल जाए और इसको अच्छे से धो लेंगे। ये लीजिए, हमने इसको अच्छे से धो लिया है। अब इसको फिर से स्क्वीज़ करके इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी डिफरेंट लग रही हो और अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो। चलिए दोस्तों, अब हम चाशनी बना लेते हैं गुलाब जामुन के लिए। मैंने एक कटोरी चीनी ली है और उसमें डेढ़ कटोरी पानी डाल दिया है। गैस को मीडियम कर देंगे और अब इसमें मैं थोड़ा सा केसर के धागे डाल दूँगी। आप चाहो तो इसमें केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हो या फिर आप चाहो तो इसमें इलायची भी डाल सकते हो। आप अपनी चाशनी में कोई भी फ्लेवर डाल सकते हो। अब चीनी को घुलने देंगे और चीनी घुलने के बाद उसे तीन से चार मिनट तक और पकने देंगे। हमें चाशनी में कोई तार नहीं चाहिए, हमें बस चाशनी को इतना पकाना है कि वो थोड़ी सी जब हम उसे टच करें तो चिकनी चिकनी लगे शहद की तरह। ये देखिए, चाशनी थोड़ी थोड़ी ऑयल जैसी सी लगने लगी है। बस इसको इतना ही पकाना है। हमने अपने छेने में से एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। अब हम एक बर्तन में इसको इस तरीके से अपने हाथों से मसल मसल के इस तरीके से कडल कर लेंगे और उसके बाद इसमें हम चार छोटी चम्मच मैदा मिलाएँगे। जो हमारी घर की नॉर्मल चम्मच होती है ना, वही मैंने लिया है। और साथ ही साथ हम इसमें वन फोर टीस्पून बेकिंग पाउडर मिला देंगे। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो आप बेकिंग सोडा भी मिला सकते हो, लेकिन वो आपको सिर्फ वन पिंच ही डालना होगा। अब हाथों से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हथेलियों से इस तरीके से प्रेस कर करके हमें इसको बिल्कुल स्मूथ बना लेना है। इसमें पनीर के या छेने के गोल गोल पार्टिकल्स नहीं रहने चाहिए, ये बिल्कुल एक डो की फॉर्म में हो जाना चाहिए। और ये देखिए, हम इसको टेस्ट करेंगे एक बॉल बनाकर। बॉल में कोई क्रैक्स नहीं है, इसका मतलब हमारा जो छेना वो अच्छे से बन गया है। इसकी सारी बॉल्स हमने बना के रेडी कर ली हैं। अब हम टेस्ट करेंगे एक बॉल डालकर, यानी कि हम एक गुलाब जामुन को अपने फ्राई करके देखेंगे मीडियम गैस पे, और ये बिल्कुल भी नहीं फटा है, इसका मतलब हमारा छेना बिल्कुल परफेक्ट बना है। अगर आपकी बॉल्स फट रही है ना तो प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा, जब बॉल्स तेल में जाके फटती है तो एक्सीडेंट भी हो सकता है, बहुत ही ज़ोर से फटती है। तो आप जब आप देख रहे हो कि आपके रसगुल्लों में क्रैक्स आ रहे हैं तो आप छेने को थोड़ी और देर के लिए अच्छे से मल लीजिए हाथों से। ये देखिए, मैंने गैस को बिल्कुल मीडियम रखा है। पहले हमने लो फ्लेम रखी थी और उसके बाद मैंने मीडियम करके इन पे एक सुनहरा सा कलर, बहुत ही बढ़िया कलर ले आई हूँ मैं। और अब हम सीधा इसको डाल देंगे गर्मा गर्म चाशनी में। चाशनी में इसे दो मिनट तक पकने देंगे, उसके बाद गैस बंद करके इसे दो घंटे तक रख देंगे। और देखिए हमारे जो गुलाब जामुन हैं उन्होंने कितने अच्छे से चाशनी पी ली है और ये बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं देखने में। चलिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितने बढ़िया बने हैं।
और ये बहुत ही ज़्यादा स्पंजी भी बने हैं। ये देखिए तो कितना आसान है ना। अब आप चाहो तो आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हो। तो मैंने आपको गुलाब जामुन की तो रेसिपी बता ही दी है, साथ ही साथ रबड़ी की भी बता दी है। और अब हम बनाएंगे इससे एक बहुत ही बढ़िया सी डेजर्ट। तो ये रेसिपी तो टू इन वन क्या, ये तो थ्री इन वन हो गई है। आप रबड़ी को भी ऐसे खा सकते हो, गुलाब जामुन को भी ऐसे खा सकते हो। ये देखिए गुलाब जामुन में आप देख रहे होंगे कितनी बढ़िया जालियाँ बनी हैं और हमारे गुलाब जामुन कितने सॉफ्ट बने हैं। दोस्तों अगर आपके पास दूध ना हो, फटा हुआ दूध ना हो, तो आप फ्रेश पनीर का भी यूज़ करके ये गुलाब जामुन इसी मेथड से बना सकते हैं। बस पनीर को आप अच्छे से कद्दूकस कर लीजिए और उसके बाद ये रेसिपी फॉलो कीजिए। रबड़ी भी हमारी ठंडी हो गई है और देखिए कितनी ज़्यादा मलाईदार और लच्छेदार रबड़ी हमारी बनके रेडी हो गई है। देखा आपने कितनी ज़्यादा टेस्टी बनी है। अब हम अपने ये जो गुलाब जामुन है ना, ये इस रबड़ी में डाल देंगे। यकीन मानिएगा ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। भाई ठंडी ठंडी रबड़ी के साथ गुलाब जामुन या जलेबी मिल जाए तो बात ही अलग होती है। तो भाई हमने तो ये राजा रानी की कटोरी बना के तैयार कर दी है। आप भी इस राजा रानी की कटोरी को ज़रूर बनाइएगा इस Diwali और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए happy Diwali and bye bye to all of you.